हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम Evs2 का सेवन चैप्टर करेंगे जिसका नाम है Swaraj फर्स्ट कॉन्क्वेस्ट। ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा हिंदी में, ठीक है? इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिए हैं, अगर आप नहीं देख रहे हो तो देख लो। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है? चलो स्टार्ट करते हैं। क्या है देखो, Swaraj फर्स्ट कॉन्क्वेस्ट। यहाँ पे देखो क्या है, Swaraj के बारे में तो हमें मालूम है। Swaraj क्या था, ये छत्रपति शिवाजी महाराज का एक सपना था, एक ऐसा राज्य बनाने का जहाँ पे सारे धर्म, अमीर गरीब सब लोग एक समान हो, कोई भी ऊंच नीच नहीं हो, ठीक है। तो उसकी फर्स्ट कॉन्क्वेस्ट मतलब कि उसमें छत्रपति शिवाजी महाराज को पहली विजय, पहली जीत कहाँ मिली, कैसे मिली, वो बताने वाले। जब Swaraj की स्थापना कर रहे थे उस दौरान उनको सबसे पहली जीत कहाँ पर मिली, ओके, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। क्या है देखो यहाँ पे, It is no doubt true that Shivaji and his comrades took the oath of Swaraj in the temple of Raireshwar. क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि इसमें कोई भी शक नहीं है कि छत्रपति शिवाजी महाराज और उनके जो साथी थे उन्होंने जो Swaraj की शपथ ली थी कहाँ पे, रायरेश्वर के मंदिर में। ये तो हमें पता है कि रायरेश्वर के मंदिर में छत्रपति शिवाजी महाराज और उनके जो साथी थे उन्होंने वहां पे Swaraj की शपथ ली थी कि वो Swaraj को बनाएंगे, ओके। ये हमने पिछले वाले चैप्टर में पढ़ा है, अगर वो आप नहीं देखो ना वो वाला चैप्टर देखो 6 वाला, उसमें आपको मालूम पड़ेगा। आगे क्या है देखो, but it was a very difficult task. क्या बोले, लेकिन ये बहुत ही मुश्किल काम था। कौन सा काम? Swaraj की स्थापना करना, बनाना, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे दुश्मन थे। देखो आगे आपको बता रहे कौन थे वो लोग, वो दुश्मन कौन थे। In those days Maharashtra was governed by 4 different powers, the Mughal emperor of Delhi, Sultan Adil Shah of Bijapur, the Portuguese of Goa and Siddi of Janjira. क्या बोल रहे हैं कि उन समय में जो, जो उस समय में छत्रपति शिवाजी महाराज के समय में क्या था, जो Maharashtra था ना वो 4 लोगों द्वारा Maharashtra पे राज किया जाता था। पहला था जो मुगल एम्परर, मुगल एम्परर दिल्ली के है वो, उसके बाद जो बीजापुर का सुल्तान है आदिल शाह वो, और पोर्चुगीज गोवा के वो, और सिद्दी जो जंजी, जंजीरा के थे ये, ये 4 लोग राज करते थे Maharashtra पे वो टाइम पे। They were powerful opponents firm in their authority. क्या बोल रहे हैं कि जो लोग थे ना ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल, बहुत ताकतवर थे और ये अपने अपने राज में बहुत ही ज़्यादा ताकतवर थे, ठीक है, इनका सामना कर पाना उतना आसान नहीं था। आगे क्या है, no one would dare utter a word against them. क्या बोल रहे हैं कि किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो उनके खिलाफ कोई भी शब्द बोल पाता।
Under these difficult conditions Shivaji had taken the oath of Swaraj. क्या बोले कि इस मुश्किल हालात में शिवाजी महाराज ने जो Swaraj था उसके Swaraj की शपथ ली थी, ठीक है। जब इन लोगों के खिलाफ कोई बोलता भी नहीं था, ऐसे समय में छत्रपति शिवाजी महाराज ने Swaraj की शपथ ली थी। आगे क्या है देखो, There was no comparison between the vast forces of the enemy and handful of Shivaji's Mavalas. क्या बोल रहे हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज के जो कुछ जो साथी थे, उनकी जो ये सारे जो ओपोनेंट थे, जो सारे राजा थे, इनसे कोई भी मुकाबला नहीं था, क्योंकि छत्रपति शिवाजी महाराज के पास बहुत कम लोग थे लड़ाई के लिए। और ये ये लोग जो राजा थे ना, जो Maharashtra पे राज करते थे, इनके पास लाखों की संख्या में सेना रहती थी, ठीक है। आगे गए, but Shivaji's mind was made up and his firm resolve was his greatest source of strength. क्या बोल रहे हैं कि लेकिन छत्रपति शिवाजी महाराज ने अपना दिमाग एकदम बना लिया था कि वो Swaraj बना के ही रहेंगे, और उनकी जो, उनका जो इरादा था वही उनकी सबसे बड़ी ताकत थी, ठीक है। आगे क्या है देखो, तोराना फोर्ट। फोर्ट मतलब क्या होता है बच्चों? किला। मतलब तोराना किला के बारे में हम बात करने वाले हैं। देखो ये किला आप देख रहे हो, देखो यहाँ पे आप लिखा हुआ है तोराना फोर्ट जुंजार माची, ये देखो ये किला है, इसकी बात हो रही है। ओके, देखते हैं इसके बारे में क्या दिया गया है। Shivaji controlled the Jagir of Pune, Supe, Chakan and Indapur. क्या बोल रहे हैं कि शिवाजी महाराज कौन कौन सी जागीर को कंट्रोल करते थे? पुणे की यहाँ पे राज करते थे वो, सुपे पे, चकन पे और इंदापुर, ये चार जगह पे छत्रपति शिवाजी महाराज राज करते थे। ओके, आगे क्या है देखो, All the forts in Jagir were however in the charge of officers from the court of Bijapur. क्या बोल रहे हैं, लेकिन ये सब जो जागीर थी ना जहाँ पे शिवाजी महाराज का कंट्रोल था, ये अब अगर आप देखोगे तो इस पे कंट्रोल किसका था? बीजापुर जो कोर्ट है वहाँ के जो ऑफिसर्स थे उनका कंट्रोल था, पूरा कंट्रोल शिवाजी महाराज के पास नहीं था इन सारे जो, जो ये सब जागीर थी, ठीक है। ये कहने के लिए तो यहाँ पे वो कंट्रोल करते थे, लेकिन इनका पूरा कंट्रोल नहीं था। मेन जो ऑफिसर्स थे बीजापुर के वो कंट्रोल करते थे वो जगह को, ठीक है। He who controlled the forts also controlled the surrounding territory and therefore all talk of Swaraj without the control of the forts was meaningless. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि जो किले को कंट्रोल करता था ना, वही आजू-बाजू की जो आजू-बाजू का जो इलाका था उसको भी वही कंट्रोल करता था। तो वो कौन था बच्चों? वो ऑफिसर थे बीजापुर के। छत्रपति शिवाजी महाराज के कंट्रोल में तो था नहीं पूरा। तो क्या बोल रहे हैं कि इसलिए Swaraj की बात करना एकदम समझ लो बेकार था, क्योंकि जब तक कंट्रोल में आएगा नहीं आजू बाजू का एरिया तो Swaraj नहीं बन सकता है। आगे क्या है, a hill, a hill fort gave strategic support to the ruler and Shivaji decided to capture one at a suitable time.
क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि छत्रपति शिवाजी महाराज को जो एक किला रहता है ना, पहाड़ी पर जो किला रहता है, वो उन्हें लगा कि उनका जो ये, उनकी ये लड़ाई रहेगी उसमें बहुत काम आएगा, ठीक है। इसलिए उन्होंने सोचा कि पहले वो ऐसे किले पर कब्जा करेंगे और वो एक एक किले पर कब्जा करेंगे, क्योंकि एक साथ सबको जीतना मुश्किल होगा, क्योंकि उनके पास बहुत कम, अ, सेना थी। तो वो सोचे कि एक एक को कैप्चर करते जाएँगे। ओके, वही यहाँ पे आपको बोला है। आगे क्या है देखो, for this purpose he had selected the fort of Torana. और इस काम के लिए उन्होंने क्या सोचा कि कोई पहाड़ी किला है जिसे हम, अ, कैप्चर करेंगे, क्योंकि वहाँ से वो अपना Swaraj की शुरुआत करने वाले थे। तो उन्हें, उन्होंने को-, कौन से किले को चुना, उन्होंने तोराना, तोराना किले को चुना, ठीक है। आगे क्या है, it stands to the south west of Pune in the in the Kannad valley. क्या बोल रहे हैं कि ये जो किला था ना तोराना किला, ये पुणे के साउथ वेस्ट में आता था, ठीक है, और जो कन्नड़ वैली में था वहाँ पे, ये कन्नड़ घाटी में। आगे क्या है देखो, it was renowned fort well suited for defence. क्या बोले, जो वो किला था ना वो बहुत जाना माना किला था और वो रक्षा के लिए, सुरक्षा के लिए बहुत ही अच्छा था, क्योंकि वो पहाड़ी के ऊपर था, पहाड़ी के ऊपर दुश्मन जल्दी नहीं चढ़ पाते, इसलिए वो किला बहुत अच्छा था। There were two strong machis on the way to the fort. क्या बोल रहे हैं कि और जो वो फोर्ट था ना, कौन सा फोर्ट, जो कन्नड़ वैली में था, अ, तोराना, वहाँ पे दो माचिस पड़ती थी। बच्चों माचिस क्या होता है देखो, जो पहाड़ी के ऊपर से रास्ता जाता है ना उसको बोलते हैं हम। आपको देखो ऐसे, ये देखो, आ, आजू बाजू समझ लो ऐसे पहाड़ी रहे, इस तरीके से आपको मैं बता रहा हूँ। देखो आजू बाजू से पहाड़ी रहे, एकदम एकदम पतला रहता है, तो बहुत चौड़ा है, एकदम पतला रहता है और बीच में से जाना रहता है। ओके, कि अगर किसी का ध्यान ब-, अ, भटका तो ये साइड गिर सकता है या तो ये साइड गिर सकता है, इतना पतला रहता है, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है। A machi is a fortification of a natural plateau formed on the slope of a hill. देखो यहाँ पे बता रहे हैं कि माची क्या होता है, वो एक नेचुरल तरीके से एक पहाड़ी पे बनता है, एक ढलान जो पहाड़ी की रहती है उस पे बनता है, एकदम पतला रास्ता रहता है। ओके, आगे क्या देखो, one of these machis was the Zunjar Machi and other the Budla Machi. क्या बोल रहे हैं कि ये जो तोराना फोर्ट पे दो माचीज थे ना, उसमें से एक था जुंजर माची और दू-, दूसरा था बुदला माची, ठीक है। आगे क्या देखो अभी आपको, Zunjar Machi like its name could offer powerful defence, powerful defence against the enemy. क्या बोल रहे हैं कि जुंजर माची जो है ये अपने नाम की तरह ही एकदम स्ट्रांग था, एकदम ताकतवर था जो जुंजर माची था, और वो दुश्मनों को वहाँ पे आने से रोकता था। क्यों बच्चों? क्योंकि यहाँ पे बहुत ही पतला रास्ता है, जुंजर माची का जो था ना, बहुत ही पतला रास्ता यहाँ से जाता था पहाड़ी के ऊपर से। ओके, देखो यहाँ पे और क्या बता रहे हैं, the only access to the fort was across the Zunjar Machi.
क्या बोल रहे हैं कि जो जुंजर माची था ना, ये इस जगह से आने के लिए ये एक ही रास्ता था, अगर किले की तरफ किसी को आना था तो। It is very difficult passage with high hills on one side and deep valleys on the other. क्या बोल रहे हैं कि ये जो रास्ता था ना जुंजार माची, जो पहाड़ी के ऊपर से जो ए, रास्ता आया था किले की तरफ, ये बहुत ही मुश्किल रास्ता था जिसे पार करना मुश्किल था। उसके एक साइड पहाड़ी थी नीचे, एकदम पहाड़ी, एकदम जो गिरेगा वो पहाड़ी से नीचे गिरेगा, और दूसरी साइड क्या था, घाटी थी, मतलब खाई आप बोल सकते हो, वैसे तरीके का था, इसलिए वहाँ से आना बहुत मुश्किल था। A careless person may easily lose his balance and end, end his life in deep valley. क्या बोले, अगर एक लापरवाह इंसान वहाँ से आएगा ना तो वो बहुत आसानी से अपना बैलेंस खो सकता है और लड़खड़ा सकता है और वो सीधे जाके खा, खाई में गिर जाएगा और वो मर जाएगा। ठीक है, इसके लिए छत्रपति शिवाजी महाराज ने ये वाला किला चुना था क्योंकि इन्हें यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सुरक्षा मिलती। ठीक है, आगे क्या है, अ, Torana was considered one of the strong forts of Maharashtra. क्या बोल रहे हैं कि जो तोराना है ना, इसको Maharashtra का एक सबसे ताकतवर किला माना जाता है। In the fort there is a temple of goddess Toranjai. क्या बोल रहे हैं, जो किला था ना, अ, जो तोराना किला था, उसमें एक मंदिर था देवी तोरंजाई का। ठीक है, इनका मंदिर था। That is why the fort is called Torana. क्या बोल रहे हैं, इसी कारण इस फोर्ट का नाम तोराना पड़ा था। Strangely enough this powerful fort was neglected by Adil Shah. क्या बोल रहे हैं कि ये बहुत आश्चर्यचकित बात है कि जो ये किला था इसको आदिल शाह ने नज़रअंदाज कर दिया था, इसकी तरफ ध्यान ही नहीं दिया था, जबकि शिवाजी महाराज की, महाराज का ध्यान गया इसकी तरफ क्योंकि ये बहुत ही पावरफुल किला था। There were neither enough troops for its defence nor enough ammunition. क्या बोल रहे हैं कि जो किला था ना, इस पे ज़्यादा सैनिक नहीं थे, ज़्यादा सेना नहीं थी, ना ही यहाँ पे हथियार ये सब था इस किले को, इस किले की रक्षा करने के लिए। Shivaji knew this and this was exactly what he wanted. और ये बात शिवाजी महाराज को पता थी कि ये किला पे ना ज़्यादा सेना है, ना ज़्यादा, अ, सुरक्षा के लिए ज़्यादा यहाँ पे हथियार है, और उन्हें यही चाहिए था। He decided to capture the fort and thus lay the foundation of Hindu Swaraj. क्या बोल रहे हैं कि और जो छत्रपति शिवाजी महाराज ने ये निश्चय किया कि वो इस किले को, अ, हासिल करेंगे, इस किले पर फतेह करेंगे और यहाँ से वो हिंदू Swaraj की शुरुआत करेंगे। ठीक है, आगे देखो अभी आपको क्या है, यहाँ पे आपको है the drums of Swaraj began to sound. क्या बोल रहे हैं, Swaraj की जो स्थापना थी अब उसकी आवाज गूंजने लगी थी। ठीक है, with a few select bands of Mavalas Shivaji descended into the Kannad valley.
Descended मतलब क्या होता है बच्चों, आप बोल सकते हो निकलना, ठीक है, चलना। क्या बोल रहे हैं कि कुछ मावलास के साथ छत्रपति शिवाजी महाराज कन्नड़ वैली की तरफ निकल पड़े। Swift footed like the deer and lion hearted in courage, they raced to the top and capture the strategic position in the fort. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि एक हिरन की तरह तेजी से चलते हुए और शेर के जैसा जिगरा लेते हुए छत्रपति शिवाजी महाराज किले के उस जगह पर पहुँच गए जहाँ पे उनको जाके तैनात होना था, वो और उनके साथी। Tanaji Malusare hoisted the Maratha flag at the main entrance. क्या बोल रहे हैं कि जो तानाजी मालुसरे थे उन्होंने जो जो किले का एंट्रेंस था जहाँ से अंदर जाया जाता है, उन्होंने वहाँ पे मराठा जो झंडा होता है उसको फहराया, उसको लहराया। Yesaji Kank, a trustworthy and loyal companion of Shivaji, posted his guard at important points. क्या बोल रहे हैं कि जो येसाजी कांग थे ये बहुत ही ट्रस्टवर्दी मतलब क्या, बहुत ही भरोसे के लायक थे। ये छत्रपति शिवाजी महाराज के एक ईमानदार और भरोसे के लायक एक साथी थे, जिन्होंने क्या किया, जो गार्ड थे उन्होंने जो खास खास जगह थी जहाँ पे छत्रपति शिवाजी महाराज ने बोला था वहाँ वहाँ पे गार्ड्स को, सैनिक को लगाया। The fort was captured almost without any resistance and the sky was filled with shouts of Shivaji Maharaj की जय। क्या बोल रहे हैं कि जो किला था ना, इसको आसानी से कब्जा कर लिया गया यहाँ पे बिना किसी मुश्किल के, और जो आसमान में था बस एक ही नारा गूंज रहा था, वो क्या था, शिवाजी महाराज की जय। ओके, आगे क्या अभी आपको देखो, the first battle drums and pipes of Hindavi Swaraj had sounded and their echo reverberated throughout the valley. क्या बोल रहे हैं कि जो स्वराज की जो पहली लड़ाई थी, जो पहली जंग थी, अब उसकी आवाज़ जो थी चारों तरफ गूंजने लगी थी, पूरे घाटी में, पूरी वैली में गूंज रही थी। Shivaji named this fort Prachandgad. क्या बोल रहे हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज ने जब तोराना पर जब कब्जा किया, उन्होंने इस फोर्ट को नया नाम दिया प्रचंडगढ़। ओके, आगे देखो अभी क्या है, ब्लेसिंग ऑफ गॉडेस भवानी। क्या बोल रहे हैं कि जो गॉडेस भवानी थे, जो देवी भवानी थे, इनकी ब्लेसिंग, इनका आशीर्वाद कैसे था देखते हैं, कैसे मिला इनको छत्रपति शिवाजी महाराज को। क्या है देखो, fort Torana then came under Shivaji administration. क्या बोल रहे हैं कि जो ये किला था तोराना, ये अब छत्रपति शिवाजी महाराज के अंडर आ गया था। अब सारी देखभाल, सारी सुरक्षा भी ये संभाल रहे थे। He made a very careful survey of it and appointed officers such such ऐसा मराठा किलेदार, अ ब्राह्मण सबनीस एंड प्रभु कारखानीस। क्या बोल रहे हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज ने बहुत ही ध्यान से सारे किले को देखा, जांच पड़ताल किया और वहाँ पे खास ऑफिसर्स लगाए, जैसे कि जो मराठी मराठा किलेदार हैं इनको लगाया, ब्राह्मण साबनी से इनको लगाया, प्रभु कारखानीस, ये सारे लोगों को किले पर लगाया। The garrison include Mavalas, Kolis, Ramoshis, Mahars and such brave men from many others caste and communities.
क्या बोल रहे हैं कि जो सेना थी ना, जो किले पे, उसमें मावलास थे, कोलिस थे, रामोशिस थे, महार्स थे और भी बहुत सारे बहादुर सैनिक थे, अलग-अलग जाति, अलग-अलग समुदाय से, ठीक है। In Swaraj all caste and communities were to be treated alike and no distinctions made on the basis of caste. क्या बोल रहे हैं कि Swaraj में हर एक जाति को, हर एक धर्म को एक समान ट्रीट किया गया, किसी में भी भेदभाव नहीं किया गया उनके धर्म या उनकी जाति को लेकर। As repairs to the fort started, a surprise awaited the people. क्या बोले कि जैसे जैसे किले की, अ, रिपेयर, किले को बनाना शुरू किया गया, लोग बहुत ही ज़्यादा, अ, खुशी से उसका इंतज़ार कर रहे थे। They, they discovered four metal pots filled to the brim with mohurs. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे बच्चों कि इन्होंने क्या, अ, छत्रपति शिवाजी महाराज को चार मटके मिले जो सोने के सिक्के सबसे भरे हुए थे। ब्रिम ऑफ मुहूर्त जो रहते हैं ना बच्चों, वो सोने के सिक्के रहते हैं। वही बोला चार मटके मिले जिसमें सोने के सिक्के भरे हुए थे। They the workers were overjoyed, और क्या बोले जो वहाँ पे काम करने वाले थे वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए। They said that this was a gift to Shivaji from the goddess Bhavani who had blessed his efforts. क्या बोल रहे हैं कि जो काम करने वाले थे उन्होंने क्या बोला कि ये एक तरीके का तोहफा है छत्रपति शिवाजी महाराज के लिए देवी भवानी की तरफ से, जिन्होंने उनके काम को बहुत ही ज़्यादा पसंद किया है, अपना आशीर्वाद दिया है। All the money discovered was brought to Shivaji. क्या बोल रहे हैं कि जो भी पैसा वहाँ पे खोजा गया था, जो भी पैसा मिला था, उसको शिवाजी महाराज के पास लाया गया। No one thought of taking anything from it for himself. और क्या बोल रहे हैं, किसी ने भी उस पैसे को अपने पास रखने की नहीं सोचा, सारा पैसा शिवाजी महाराज के पास लाया गया। After all it was the wealth of Swaraj. क्या बोले, क्योंकि ये माना जाता था कि ये Swaraj की वेल्थ है, ये Swaraj का खजाना है, इसके लिए किसी ने उसमें से कुछ नहीं लिया। Shivaji felt greatly elated at this unexpected gift which would enable him to pursue his ideal of Swaraj with added vigour. क्या बोल रहे हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज को बहुत ही ज़्यादा इलेटेड, मतलब आप क्या बोल सकते हो, उत्तेजित, मतलब कि छत्रपति शिवाजी, अ, शिवाजी महाराज, अ, इससे बहुत ही ज़्यादा खुश, बहुत ही ज़्यादा उत्तेजित हो गए, क्योंकि उन्हें ये एक बहुत ही, अ, अनएक्सपेक्टेड गिफ्ट मिला था जिसकी इन्होंने उम्मीद नहीं की थी, जो इनका जो सपना है Swaraj का उसमें उसकी ताकत और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। He felt that he was working under the benevolent eye of the goddess Bhavani. Benevolent मतलब बच्चों आप क्या बोल सकते हो, परोपकारी, ठीक है। क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि छत्रपति शि-, छत्रपति शिवाजी महाराज को ऐसा एहसास हुआ कि वो जो, अ, देवी भवानी है उनकी देख रेख में, उनकी छत्र छाया में काम कर रहे हैं, क्योंकि उनको देखो ऐसे सारे गिफ्ट मिल रहे थे इस कारण। ओके, आगे क्या है देखो अभी आपको, यहाँ पे क्या है, Shivaji utilised part of the treasure found in the fort of, uh, in, in the fort to purchase arm and ammunition. क्या बोल रहे हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज ने ये जो खजाना मिला था ना, अ, किले में, उसको क्या किया, उससे उन्होंने हथियार ये सब चीज़ें खरीदी किले के लिए। ओके, आगे क्या देखो, the rest he decided to use for another project which was already in his mind. क्या बोले, और जो बाकी का खजाना था उससे उन्होंने दूसरे काम, अ, दूसरे काम में लगाया जो पहले से उनके दिमाग में चल रहा था। कौन से काम में, वो आगे हमें मालूम पड़ेगा। About 15 kilometres to the east of the Torana is the hill of Murumdev. क्या बोल रहे हैं कि जो किला था तोराना, उसके ईस्ट में, मतलब उसके पूर्वी, पूरब तरफ 15 किलोमीटर दूर एक पहाड़ी चीज जिसका नाम था Murumdev. Shivaji had his eye on it for a long time. क्या बोले, जो छत्रपति शिवाजी महाराज थे इनकी नज़र इ-, इस पर बहुत लंबे समय से थी। This hill, this hill was steep and difficult of access and therefore of great strategic importance. क्या बोले कि जो ख-, पहाड़ी थी ये बहुत ही ज़्यादा स्टीप, मतलब बहुत ही ज़्यादा ऐसी नोकीली और ऊँची थी और, अ, इस पे चढ़ पाना, यहाँ से गुजरना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। इस कारण ये छत्रपति शिवाजी महाराज का जो स्ट्रेटेजी थी, अ, उनका जो, अ, उन, जो उनका प्लान था, उसके हिसाब से ये बहुत ही ज़्यादा खास थी। वो इसे भी कैप्चर करना चाहते थे। आगे क्या है, Adil Shah had actually started constructing a fort on this hill but had left it unfinished. क्या बोल रहे हैं कि जो आदिल शाह था ना, वो यहाँ पे एक किला बना रहा था, लेकिन उसने क्या, उसको अधूरा छोड़कर चला गया। This hill also was not well guarded and Shivaji decided to capture it. क्या बोल रहे हैं, ये जो किला था ना, इस पे इसकी सुरक्षा अच्छे से नहीं की जा रही थी। इस, इस कारण छत्रपति शिवाजी महाराज ने सोचा कि इस, इस पर भी कब्जा किया जाए, क्योंकि यहाँ पे सेना कम थी और छत्रपति शिवाजी महाराज यहाँ पे जाके कब्जा कर सकते थे। वो धीरे-धीरे अपनी सेना बढ़ा रहे थे। अब देखो, कम सेना से डायरेक्ट अगर बड़ी सेना से लड़ने गए तो हार जाएँगे ना, इसलिए ये पहले छोटी-छोटी सेना को हराकर जीत रहे थे, उसके बाद वो सोचे थे कि बड़ी सेना से लड़ेंगे। ठीक है, आगे क्या है, the first capital of Swaraj. यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि Swaraj का पहला कैपिटल, जैसे हमारे इंडिया का कैपिटल इतना टाइम दिल्ली है ना, वैसे Swaraj का कैपिटल कौन सा था, वैसे वो देखने वाले हैं। अब Maharashtra का ले लो, Maharashtra का कैपिटल क्या मुंबई है। ओके, देखते क्या है, one day Shivaji climbed up the hill with a select, with a select band of his follower and took possession and possession of the partially completed fort. क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि एक दिन छत्रपति शिवाजी महाराज उस पहाड़ी पर अपने कुछ चुने हुए साथियों के साथ, अपने कुछ चुने हुए सेना के साथ चढ़े और वहाँ पे कब्जा कर लिया।
जो वो किला था जो आदिल शाह ने बनाकर छोड़ दिया था। ओके, बाकी क्या है देखो, the money found on Torana was use to complete the fortifications of Murumdev. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि जो पैसा मिला था ना तोराना फोर्ट पे, चार मटके मिले थे सोने के सिक्के के, उन पैसों का इस्तेमाल करके छत्रपति शिवाजी महाराज ने मुरुमदेव जो ये किला था इसको पूरा किया। आधा तो आदिल शाह ने बनाया था, तो बाकी छत्रपति शिवाजी महाराज ने अपना पैसा लगा के उसको एकदम कंप्लीट कर दिया। Shivaji named this fort Rajgad. क्या बोले, छत्रपति शिवाजी महाराज ने इस किले को नाम दिया राजगढ़। ये देखो, ये राजगढ़ का किला है, ये आज भी आपको देखने मिल जाएगा। ये इस तरीके से बना बनवाया था छत्रपति शिवाजी महाराज ने। ओके, चलो अभी आगे देखते हैं। आगे क्या है अभी आपको, stone masons, carpenters, blacksmiths, water carriers, other workers, all the people got busy. क्या बोल रहे हैं कि जो ये स्टोन, जो पत्थर ये सब बनाते थे, तराशते थे, और लकड़ी का काम करने वाले, और ब्लैक स्मिथ मतलब जो लोहार, और जो पानी वाटर कैरियर जो पानी ले लाने वाले जो मजदूर थे, ये सब एकदम बिजी हो गए क्योंकि किले का काम चल रहा था। They build the Rajmahal, Bara Mahal and eighteen workshops. क्या बोले, और जो वो ये मजदूर लोग थे ना, इन्होंने राजमहल, बारह महल और अठारह वर्कशॉप बनाए, eighteen. Okay, Rajgad became the first capital of Swaraj. क्या बोल रहे हैं, और ये जो राजगढ़ था ये पहला कैपिटल बना स्वराज का। ओके, चलो अभी आगे देखते हैं। अभी यहाँ पे आपको क्या है, शिवाजीज रैपिड प्रोग्रेस। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, प्रोग्रेस मतलब विकास, रैपिड मतलब आप बोल सकते हो बहुत ही जल्दी। क्या बोले, छत्रपति शिवाजी महाराज का बहुत ही जल्दी जल्दी विकास, बहुत ही जल्दी आगे बढ़ने के बारे में हमें यहाँ पे बताया गया है कैसे उन्होंने जल्दी जल्दी विकास किया। From then onward Shivaji moved swiftly and captured one fort after another in Maval. क्या बोल रहे हैं कि इसके बाद छत्रपति शिवाजी महाराज बहुत ही तेजी से आगे बढ़ने लगे और उन्होंने एक के बाद एक किला मावल में, एक के बाद एक किला कैप्चर करने लगे, वहां पे कब्जा करने लगे। The whole country known as Bara Mahal, the twelve Mavalas was overflowing with joy and excitement. क्या बोल रहे हैं कि ये जो पूरा, जो पूरा ये कंट्री था, पूरा जो देश था, इसको बारह महल के नाम से, बारह मावल के नाम से, सॉरी बारह मावल के नाम से जाना जाता था, जो पूरा पूरा एरिया था। और जो बारह मावल्स थे वो बहुत ही ज़्यादा खुशी से, बहुत ही ज़्यादा उत्सुक हो गए थे क्योंकि छत्रपति शिवाजी महाराज एक के बाद एक कब्जा कर रहे थे जो दूसरे बाहर के राजाओं द्वारा रूल किया जाता था। अब इनके पास आ रहा था तो ये बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहे थे। The Patils and Deshmukhs from many village villages came and swore allegiance to Shivaji.
देखो बच्चों यहाँ पे यहाँ पे सोर मतलब क्या? कसम खाना। एलिगेंस मतलब क्या? आप बोल सकते हो वफादारी। क्या बोले? जो पाटिल और देशमुख थे ना, बहुत सारे गाँव से आए और उन्होंने छत्रपति शिवाजी महाराज की वफादारी की कसम खाई कि उनके हमेशा सेवा करेंगे। But Maval had its own share of black legs who were ever ready to put a spoke in the fast moving wheel of Swaraj. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि जो मावल थे ना, इनका भी शेयर था इसमें, ठीक है। तो वो वो ना जो Swaraj का काम चल रहा था उसमें रुकावट डाल रहे थे। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि fast moving wheel of Swaraj मतलब कि जो Swaraj की जो गाड़ी चल रही थी ना, वो उसमें रुकावट डाल रहे थे, ओके, क्योंकि वो उनसे देखा नहीं जा रहा था, वो जलन, उनको जलन हो रही थी छत्रपति शिवाजी महाराज से। आगे क्या देखो, jealous of Shivaji's success they complain to the Adil Shah collector at Shirwal. क्या बोले कि छत्रपति शिवाजी शिवाजी महाराज से लोग को बहुत ज़्यादा जलन हो रही थी उनकी कामयाबी देख के, इसलिए उन्होंने शिकायत कर दी आदिल शाह के कलेक्टर से जो शिरवल में था, ओके। आगे देखो अभी आपको क्या है, the collector dispatched messengers to Bijapur and informed Adil Shah of Shivaji's rapid progress. क्या बोल रहे हैं कि ये जो कलेक्टर था ना, इसने क्या किया, एक मैसेंजर को, एक संदेश देने वालों को भेज दिया बीजापुर में, जहां पे आदिल शाह रहता था, ताकि उसे जो ये छत्रपति शिवाजी महाराज का जो जल्दी जल्दी जो प्रोग्रेस हो रहा है, विकास हो रहा है, इसके बारे में मालूम पड़े, ओके। आगे देखो अभी आपको क्या है, Shivaji the shrewd politician. Shrewd मतलब बच्चों आप क्या बोल सकते हो, चतुर या तो चालाक, मतलब कि छत्रपति शिवाजी महाराज एक चालाक नेता, एक चतुर नेता। क्या है देखो, Adil Shah was most surprised to get the news. क्या बोले, जब ये आदिल शाह को शिवाजी महाराज के बारे में मालूम पड़ा ना कि वो बहुत ज़्यादा विकास कर रहे हैं, तो वो बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य हो गया। He asked Shahaji Raje for an explanation, और उसने क्या किया, शाहजी राजे से उसके बारे में बोला कि बताओ इसके बारे में मुझे, ये क्या है। उन्होंने शाहजी राजे से ऐसा क्यों पूछा, क्योंकि शाहजी राजे जो थे ना, वो छत्रपति शिवाजी महाराज के पिताजी थे, इसलिए पूछे कि बताओ आपका बेटा ऐसा क्यों कर रहा है। तो क्या, क्या हुआ देखो, Shahaji Raje got himself out of this difficult situation by telling the Sultan that Shivaji Raje had probably taken over the fort for better administration of the Jagir. क्या बोल रहे हैं कि जो शाहजी राजे थे छत्रपति शिवाजी महाराज के पिताजी, उन्होंने इस मुश्किल घड़ी से बहुत ही मुश्किल से अपने आप को बाहर निकाला, ये कहते हुए कि हो सकता है छत्रपति शिवाजी महाराज ने इसलिए वो सब जगहों पर कब्जा किया है, वो सब किले पे, ताकि वो और भी ज़्यादा बेहतर बना सके वो सारी जगहों को। Shivaji also sent his this message to the Sultan. और क्या बोले कि छत्रपति शिवाजी महाराज ने भी अपना एक मैसेज भेजा सुल्तान के पास। क्या मैसेज था देखो, I have taken possession of the fort for better administration of the countryside. We did this only in the interest of the Sultan. There was no evil design at the back of this action. Chhatrapati Shivaji Maharaj ने क्या संदेश भेजा कि मैंने इन सारे किलों पर इसलिए कब्जा किया है ताकि इन सारे किलों को मैं अच्छे से बना पाऊं और जो भी इसके आजू बाजू का एरिया है उसको और भी ज़्यादा विकसित कर पाऊं, और ये सिर्फ सुल्तान की भलाई के लिए किया गया है, इसके पीछे कोई भी बुरा इरादा नहीं था। ऐसे छत्रपति शिवाजी महाराज ने संदेश भेजा। आगे क्या है? The two forts of Kondana and Purandar too had strategic locations. क्या बोल रहे हैं कि और जो दो कोर्ट, जो फोर्ट थे, जो किले थे कोंदाना और पुरंदर के, ये भी एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन थे जहाँ पे शिवाजी महाराज को अपने जो सेना, अपनी जो लड़ाई करने का जो एकदम लोकेशन, जो जगह चाहिए थी, वो इसके काबिल थे। तो क्या हुआ, Shivaji used his political skill and took control of both forts. क्या बोले, छत्रपति शिवाजी महाराज ने अपनी जो स्किल थी उसका इस्तेमाल करते हुए इन दोनों किलों पर भी कब्जा कर लिया। The next fort to come under his way was Rohida. क्या बोल रहे, जो अगला किला था छत्रपति शिवाजी महाराज के रास्ते में आ रहा था, मतलब उनको जहां पे कब्जा करना था, वो था Rohida. This was fast work indeed and there was nothing to stop Shivaji now. क्या बोल रहे, ये काम बहुत ही ज्यादा जल्दी जल्दी हो रहा था और बेशक शिवाजी महाराज को कोई भी रोकने वाला नहीं था। ओके, कोई भी रोक नहीं सकता था उन्हें। तो बच्चों यहाँ पे देखो हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। ओके, आप इसे अच्छे से इस वीडियो को देख लो और रिवाइज कर लो, और इसका क्वेश्चन आंसर आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। फोर्थ क्लास की जो प्लेलिस्ट है जो इसके कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, आप वहां से जाकर देख सकते हो। ओके, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि वो भी पढ़ ले। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।